एक Letter लिखना उतना ही बोरिंग है जितना कि एक Letter पढ़ना, बट फिर भी ये हमारे इंग्लिश कोर्स का हिस्सा है, so let's talk about it. सबसे पहले तो वो लोग जो चैनल पर न्यू आए हैं, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम रोहानुल हक है और आज हम बात करने वाले हैं Creative Writing के एक बहुत अहम तरीन हिस्से के ऊपर जिसका नाम है Letter Writing. Creative Writing के अंदर Letter Writing के साथ साथ कुछ और भी तरीके की राइटिंग्स शामिल हैं, जैसा कि essay writing, report writing, diary writing और इस तरह करके बहुत सारी राइटिंग्स हैं, उन्हें हम बाद में देखेंगे। आज हमारा मौजू सिर्फ और सिर्फ है Letter Writing. तो Letter Writing क्या है और क्या इसकी डिटेल्स हैं, सारी बातें बहुत बच्चों वाली मैं नहीं करूँगा। सबसे पहला मसला ये कि आप में से कुछ लोग सोच रहे हो कि फॉर्मेट जो होगा वो किस लेवल का होगा, स्कूल के लेवल का होगा या कॉलेज के लेवल का होगा या उससे ज़्यादा हाई होगा, क्या होगा। तो मैं आपको ये बात बता दूं कि देखिए, मैं जिस Letter को यहाँ पर बताने वाला हूँ या समझाने वाला हूँ, जिस भी फॉर्मेट को, वो ओवरऑल फॉर्मेट होगा, यानी वो जनरल Letter Writing होगी। जनरल से क्या मुराद? जनरल से मुराद के असल में जिस तरह Letter लिखा जाता है या कम्पिटिटिव एग्जाम्स में जिस तरह Letter लिखा जाता है, मैं उस फॉर्मेट को यहाँ पर फॉलो करूँगा। अगर आपके स्कूल या आपके कॉलेज ने आपको कोई दूसरा पैटर्न दिया हुआ है जो शायद इससे ज़्यादा आसान है या आपको बोला है कि आप उससे लिखें, तो आप उसी को फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो देखें, मैं इस चीज़ को समझता हूँ ना, एक 7 ग्रेड का कैंडिडेट जो है वो किसी भी मतलब हाई लेवल का यूनिवर्सिटी लेवल का Letter नहीं लिख सकता, या फिर एक प्राइमरी ग्रेड का 4 ग्रेडर जो है स्टूडेंट वो किसी भी सेकेंडरी ग्रेड या 7 ग्रेड के Letter को नहीं देख सकता या नहीं समझ सकता, पैटर्न में डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। तो फाइनल और शॉर्ट बात ये कि आप अपना पैटर्न फॉलो कीजिएगा। अगर आपके पास कोई पैटर्न नहीं है तो आप इसको भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप कम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह या किसी भी तरीके के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जो कम्पिटिटिव लेवल पर होता है, तो आप इसी Letter के फॉर्मेट को फॉलो करिएगा, ठीक है। तो अब स्टार्ट करता हूँ मैं बात को। देखिए, Letter Writing जो है वो Creative Writing के मतलब 4 अगर हिस्से मैं करूँ इम्पोर्टेंट तो उनमें आता है, जिसमें Letter, एसे और एप्लीकेशन और मेनली स्टोरी राइटिंग को बहुत अहम समझा जाता है। या बाकी तरह की जितनी राइटिंग्स हैं वो एग्जाम्स में नज़र नहीं आती, ना उन्हें अहम समझा जाता है, ठीक है। लेकिन मैं सब बताऊंगा। तो आज हमारी बात सिर्फ Letter Writing से है। उर्दू के अंदर इसको ख़त कहा जाता है, ठीक है। हम लोग ख़त लिखते हैं तो वैसे ही यहाँ पे Letter है। दो तरह की Letter Writing होती हैं, एक Formal Letter Writing और एक Informal Letter Writing. सबसे पहले आज हम अपनी वीडियो के अंदर जो है ओवरऑल बात ये करेंगे कि एक Letter Writing के अंदर फॉर्मल और इनफॉर्मल का क्या फ़र्क है, ठीक है। दोनों को किस तरीके से लिखा जाता है, दोनों का फॉर्मेट क्या है, मतलब ये कहना चाह रहा हूँ मैं। और तीसरी जो मेन चीज़ हमें देखनी है वो ये देखनी है कि सैम्पल क्या है Letter Writing का और किन हमें पॉइंट्स का ख्याल रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगा, तो उनको आप जब अपने Letter Writing में अप्लाई करेंगे तो I hope आपका Letter जो है वो ज़्यादा अच्छा और सही होगा। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ।
तो बच्चे सबसे पहले हम बात करते हैं Formal Letter Writing की। Formal Letter Writing के अंदर असल में ये एक ऐसा Letter होता है जो ऑफिशियल या बिजनेस या रिस्पेक्टफुल Letter भी कहलाता है। क्यों कहलाता है? क्योंकि इसके अंदर हम किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी इंस्टीट्यूट या किसी भी बिजनेस एसोसिएट, यानी एक ऐसा बंदा जो किसी भी इदारे को कंट्रोल करता हो या हमसे हाई पोस्ट पर हो, हम उसको इसमें Letter लिखते हैं। तो वो जो Letter हम लिखते हैं वो थोड़ा फॉर्मल होना चाहिए, इसलिए इस Letter का नाम है Formal Letter Writing. ठीक है, असल में ये Letter हम क्यों लिखते हैं फॉर्मली और क्यों हम किसी बिजनेस एसोसिएट या किसी इंस्टीट्यूट के ऐसे बंदे को लिख रहे हैं जो उसको कंट्रोल कर रहा है, वो हम इसलिए करते हैं क्योंकि देखें यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है, it is generally written to aware them about the issues related to your area और any business और प्रोफेशन इन इंड्यूसिंग प्रॉब्लम्स। ठीक है, यानी हम ये Letter जो लिख रहे हैं ये अपने इशू को बयान करने के लिए लिख रहे हैं कि हमारे इलाके के अंदर ये प्रॉब्लम है। अगर मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूं, आपको याद होगा हम एक Letter लिखते थे न्यूज़पेपर एडिटर को कि हमारे इलाके की जो सड़कें हैं वो ख़राब हैं, फलां हैं, फलां फलां ये प्रॉब्लम्स हैं, और हम उसको बताते रहते थे अपने एरिया से रिलेटेड प्रॉब्लम। तो वो जो हम Letter लिखते थे वो एक Formal Letter होता था। इसी तरह और कौन सा Formal Letter होता था, वो जो आप लिखते थे ना कि मेरे भाई की शादी है, 2 दिन की मुझे छुट्टी चाहिए, याद है प्रिंसिपल को आप लिखते थे Letter. ये बहुत कॉमन Letter है हमारे यहाँ, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि वो Letter जो था वो Formal Letter था। ठीक है, क्यों फॉर्मल था? क्योंकि जिसको आप लिख रहे हैं वो आपके मतलब इंस्टीट्यूशन का प्रिंसिपल होता था। ठीक है, तो इसी तरह यहाँ पर खैर थोड़ा सा लेवल एक्सटेंड किया है मैंने, यहाँ पर मैंने बिजनेस और प्रोफेशन को हाईलाइट किया है। तो बिजनेस और प्रोफेशन का मतलब ये है कि आप अपने बॉस को या किसी ऐसे बंदे को जो थोड़ा हेड पर है, थोड़ा मेन बॉडी वाले एरिया पे है, यानी ऐसी पोस्ट पे है जो आपसे थोड़ी ऊपर है, आप उसको अगर Letter लिख रहे हैं तो उसके अंदर आप अपनी जॉब से रिलेटेड प्रॉब्लम को बताएंगे। ठीक है, सिंपल is that. तो Formal Letter जो होता है, मैं फिर रिपीट कर दूं, वो ऑफिशियल या बिजनेस Letter भी कंसिडर किया जाता है, क्योंकि उसके अंदर हम अपनी जॉब, अपने इलाके या अपने प्रोफेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को किसी हायर पोस्ट वाले बंदे को बताते हैं। अब इसके अंदर एक कॉमन Letter जो लिखा जाता है वो लिखा जाता है न्यूज़पेपर एडिटर को। क्यों? क्योंकि न्यूज़पेपर एडिटर हमारे इलाके से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को प्रमोट करता है। बहुत सारे लोग कॉमन गलती जो करते हैं वो ये कर देते हैं कि वो न्यूज़पेपर एडिटर को लिख के बोल देते हैं कि भाई तुम मेरी प्रॉब्लम सॉल्व करो, यानी गलती गलती में वो ये लिख देते हैं कि I hope that you will solve my problem. अरे मेरे भाई, मैंने इसके अंदर देखो इंग्लिश में मेंशन किया है, most common formal letter writing in which you are writing a letter to the newspaper editor, always remember that don't add context that he is going to solve your problem, as his job is only to edit the newspaper and promote your request या issue etcetera। इस पूरी अंग्रेजी का मतलब सिर्फ इतना सा है कि जो Letter आप न्यूज़पेपर एडिटर को लिख रहे हैं वो न्यूज़पेपर एडिटर जो है वो सिर्फ न्यूज़पेपर को एडिट करेगा, उसकी जॉब सिर्फ एडिट करना है और आपकी बात को प्रमोट करना है। अगर आप ये कॉन्टेक्स्ट अपने Letter में ऐड कर देंगे कि भाई तुम मेरी प्रॉब्लम सॉल्व करो, तो ये नेगेटिव समझा जाता है, आपके मार्क्स इसकी वजह से कट सकते हैं, ठीक है, ये गलती है, तो ये गलती आप मत कीजिएगा। अपने ज़हन में ये बात आप याद रखिए कि न्यूज़पेपर एडिटर सिर्फ आपकी बात को, आपके मसले को प्रमोट करेगा, ना कि उसे सॉल्व करेगा, ठीक है। तीसरी और हमारी जो मेन बात है वो ये कि आप अपनी टोन जो है वो थोड़ी सी हम्बल रखिएगा। मैं अपनी वीडियो के आखिर में एक डायलॉग बोलता हूँ, स्टे हम्बल, तो वो इसीलिए बोलता हूँ कि इंग्लिश की ज़ुबान के अंदर जो बंदा थोड़ा सा हम्बल तरीके से बात करता है, थोड़ा हम्बल अपना रवैया रखता है, हम्बल से मुराद के बहुत अग्रेसिव नहीं, ठीक है, नॉर्मल तमीज़ से बात करने वाला जो तरीका होता है वो हम्बल होता है। और मेरा इस बात से मतलब ये भी है कि आपने किसी भी तरीके का कोई स्लैंग वर्ड, कोई अब्यूजिव वर्ड या कोई ऐसा वर्ड जो आपके एक्सप्रेशन में स्लैंग टोन को दिखा रहा है, वो आपने हरगिज़ यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है, कतई तौर पर नहीं करना है, तो इसका आप ख्याल रखिएगा। बाकी आखिरी पॉइंट ये कि Letter के अंदर जो आपका कॉन्टेक्स्ट होगा उसके मुताबिक एक रिक्वायरमेंट या एक एंडिंग लाइन दी जाती है, जिसमें आप लिखते हैं कि मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे, या मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरी प्रॉब्लम को आगे प्रमोट कर देंगे, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि आप कौन सा Letter लिख रहे हैं, तो वो खैर हम फॉर्मेट के अंदर भी देख लेंगे, उसका इतना इशू नहीं है। तो अब हम बात करते हैं इनफॉर्मल Letter के ऊपर। Informal Letter Writing क्या होती है इसको देखते हैं। अच्छा जी, तो जिस तरीके से Formal Letter Writing को हम लोग ऑफिशियल या बिजनेस Letter Writing कह रहे थे, इसी तरह आपको बता दूं कि Informal Letter Writing जो होती है इसको हम पर्सनल या प्राइवेट Letter Writing भी कहते हैं। मतलब ये जो Letter होता है ये हम असल में किसी भी इनफॉर्मल बंदे को लिख रहे हैं, ऐसा जिसके साथ हमारा रवैया या रिलेशन जो है वो थोड़ा इनफॉर्मल मैनर में होता है, और ये नॉर्मली हमारे दोस्त या हमारे फैमिली के लोग होते हैं, फैमिली मेम्बर्स या रिलेटिव्स होते हैं जिनके साथ हमारा रिलेशन थोड़ा सा इनफॉर्मल होता है, यानी गैर रस्मी होता है। फॉर्मल का मतलब रस्मी और इनफॉर्मल का मतलब गैर रस्मी होता है उर्दू में, ठीक है। तो ये Letter उनको लिखा जाता है, ठीक है। इसके अंदर टोन और चीज़ें इतनी ज़्यादा ऑब्जर्व नहीं की जाती, आप नॉर्मल तरीके से बात कर सकते हैं या आप जिस तरीके से चाहें उस तरीके से इसके अंदर बात कर सकते हैं। कुछ चीज़ों का ख्याल ये रखिएगा कि Informal Letter Writing के अंदर इलेबोरेटेड या डिटेल सेंटेंसेस का इस्तेमाल नहीं किया जाता, यानी लंबी चौड़ी बात जैसे कि हम लोग फॉर्मल में करते हैं ना कि ये ये प्रॉब्लम्स हैं, ये ये मामलात हैं, और बहुत हम लोग डिटेल्ड Letter लिखते हैं, तो वो इनफॉर्मल के अंदर नहीं लिखा जाता, ठीक है। हम थोड़ी शॉर्ट बात करते हैं, थोड़ी क्लियर कट बात जो। और सेकंड चीज़ ये आपको ध्यान में रखनी है कि एब्रीविएशंस, सॉरी इसके अंदर दो बी आएंगे, मैंने एब्रीविएशंस की स्पेलिंग के अंदर एक बी लगा दिया, एक मिनट आप रुकिए, मैं इसको ऐड कर देता हूँ।
ये इसकी करेक्ट स्पेलिंग है। Abbreviations and contractions are used. Informal letter writing के अंदर एब्रीविएशंस और कॉन्ट्रैक्शंस को इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। यानी जैसा कि हम लोग छोटी जो फॉर्म्स इस्तेमाल करते हैं ना, डॉक्टर को हम DR करके लिख देते हैं और डॉट लगा देते हैं, इस तरह की जो छोटी छोटी एब्रीविएशंस या कॉन्ट्रैक्शंस होती हैं इनका इस्तेमाल हम इनफॉर्मल Letter में कर सकते हैं। जबकि फॉर्मल में जो है वो टोटली उल्टी कहानी है, यानी उसमें हम कॉन्ट्रैक्शंस का इस्तेमाल नहीं कर सकते और उसके अंदर इलेबोरेटेड या डिटेल सेंटेंसेस मौजूद होंगे। तीसरा हमारे पास यह है कि the use of conversational phrases, proverbs और idioms, phrasal verbs is allowed in informal letters. Proverbs, idioms या फ्रेजल वर्ब्स या जितने तरीके के हमारे पास कन्वर्जेशन में इस्तेमाल होने वाले फ्रेजेस होते हैं उनका इस्तेमाल हम इनफॉर्मल Letter के अंदर करते हैं, ठीक है। ये भी आप याद रखिएगा। आखिरी बात ये कि टोन ऑफ Informal Letter जो होती है, मतलब हमारे पास किस टोन में हमें बात करनी होगी इनफॉर्मल Letter के अंदर, वो थोड़ी सी फ्रेंडली होती है, यानी म्यूचुअल रिस्पेक्ट होनी चाहिए, ठीक है। और ये फॉर्मेलिटीज़ से थोड़ा दूर होती है, मतलब Formal Letter के अंदर हम फॉर्मेलिटीज़ का ध्यान रखते हैं ना कि जिससे हम बात कर रहे होते हैं वो थोड़ा हाई पोस्ट पे होता है बंदा, लेकिन Informal Letter के अंदर कोई पोस्ट नहीं होती, ठीक है। इसके अंदर हम अपने ही किसी दोस्त को, अपने ही किसी ऐसे बंदे को जिसके साथ हमारा इनफॉर्मल रिलेशन है उसको Letter लिख रहे हैं, तो उसके अंदर हम अपनी टोन को फ्रेंडली रख सकते हैं, यानी स्लैंग्स वगैरह भी नॉर्मली इस्तेमाल हो जाती है, बहुत ज़्यादा अब्यूसिव लेवल पे नहीं, लेकिन नॉर्मल आप रख सकते हैं। तो ये है आपका Informal Letter. और इसके अंदर थोड़ी बहुत हमारी जो बात है वो ये भी है कि स्टार्टिंग जो Letter की होगी वो थोड़ी नॉर्मल होगी, पॉजिटिव स्टाइल में होगी। जैसा कि आपने सुना हो, लिखा हुआ होता है I received your letter yesterday and it was pleasure to know that या अबाउट। फिर उसके बाद आप अपनी कहानी बताएंगे जो भी आपके Letter के कॉन्टेक्स्ट या आपके Letter का मेन टाइटल है, ठीक है। उससे उसके मतलब उसकी कहानी को थोड़ा उससे रिलेट करके आप ऐड करेंगे इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर कि क्या बात हो रही है, किस टॉपिक के ऊपर बात हो रही है। फिर आखिरी हमारी एक और बात ये भी कि कॉन्टेक्स्ट ऑफ the letters, और ये आखिरी नहीं सेकंड लास्ट बात है हमारी ये, तो कॉन्टेक्स्ट जो Letter का होगा हमारे पास रिसीव, अगर वो नेगेटिव होता है, नेगेटिव से मुराद कि कोई अच्छी खबर नहीं है, कोई बीमार हो गया है, कोई मर गया है, कोई चोरी हो गई है या कुछ भी बुरा हो गया है और उसके लिए Letter आपको लिखा गया है, तो उस केस के अंदर आपकी जो स्टार्टिंग होगी वो थोड़ा शॉक्ड एक्सप्रेशन होगा या डिसहार्टेड एक्सप्रेशन होगा, यानी आपकी Letter की स्टार्टिंग इस तरह की होगी कि आपको बहुत अफसोस हुआ। तो फिर आप जो लिखेंगे वो ये लिखेंगे I received your letter yesterday and was in tears to know that. ये बहुत अच्छा फ्रेज मैंने आप इस्तेमाल किया है, वॉज इन टेयर्स, यानी कि अफसोस है, बस अफसोस दर अफसोस है आपका Letter मुझे मिला और ये बात पता चली कि, फिर आप अपनी बात लिखेंगे जो भी आपका कॉन्टेक्स्ट है। और अगर आप ये इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप ये भी कर सकते हैं, and was shocked to know that, बहुत हैरानी हुई ये जान के कि आपके यहाँ चोरी हो गई, बहुत हैरानी हुई ये जान के कि ऐसा हो गया वैसा हो गया, जो भी बुरी खबर होगी, ठीक है। तो इस तरह आप अपनी Letter, Informal Letter की स्टार्टिंग लाइंस को ऐड कर सकते हैं। एंडिंग जो होगी वो नॉर्मली यही होगी, would be happy to hear from you soon. आपके मतलब आपका जब Letter रिसीव होगा या आपसे आपका रिप्लाई जब मिलेगा तो बहुत खुशी होगी जान के। या फिर ये भी आप लिख सकते हैं कि hope to receive your reply या Letter सून, बात एक ही है। तो ये था हमारा ओवरऑल Letter. अब हम चलते हैं फॉर्मेट के। अब चूँकि Letter हमारे पास दो हैं तो इनके फॉर्मेट भी दो ही हैं, बट ज़्यादा फ़र्क नहीं है, तो इसलिए घबराने वाली कोई बात नहीं है, परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पे सबसे पहले Formal Letter, फिर Informal Letter. तो Formal Letter के अंदर आपको बता देता हूँ, सेंडर एड्रेस आप पहले लिखेंगे, फिर डेट, फिर रिसीवर एड्रेस, फिर सब्जेक्ट, सैल्यूटेशन, कंटेंट। कंटेंट का मतलब जो भी उस Letter का, इसको कुछ लोग बॉडी भी कहते हैं, तो एक ही बात है, ठीक है। जो भी आप बीच में उसकी सारी कहानी लिखेंगे वो कंटेंट कहलाती है। Conclusion, complimentary closure, signature along with designation या टाइटल। अब ये थोड़े से मुश्किल अल्फाजों में लिखा हुआ होगा, आधे लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा, आधे लोगों को मतलब भी नहीं पता होगा, तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अभी हम इसकी सारी डिटेल देखते हैं आगे। Informal Letter के अंदर देखिए, सेंडर एड्रेस सबसे पहले आप लिखेंगे, फिर डेट, फिर सैल्यूटेशन, फिर कंटेंट, कंक्लूजन, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर और आखिर में सिग्नेचर विदाउट डेजिग्नेशन और टाइटल। यानी सिग्नेचर आप सिर्फ करेंगे, डेजिग्नेशन और टाइटल नहीं लिखेंगे। अब मतलब क्या है इन सारी बातों का और कैसे हम करेंगे, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ बस आप इस फॉर्मेट से ध्यान में रखिए, जिससे आपको फॉर्मेट याद करना है। पूरा आप Formal Letter का फॉर्मेट याद करेंगे। सिर्फ एक चीज़ ये कर दीजिएगा कि Informal Letter Writing के अंदर आपको रिसीवर एड्रेस और सब्जेक्ट नहीं लिखना है। क्या बोला मैंने? Formal Letter Writing आप पूरी याद करिए, ठीक है। Informal Letter Writing के अंदर रिसीवर एड्रेस और सब्जेक्ट को निकाल दीजिएगा, मत लिखिएगा, ठीक है। यही इसका फॉर्मेट है। कैसे लिखना है, क्या करना है, वो अब हम डिटेल सारी देखते हैं। अच्छा, तो सबसे पहली चीज़ जो आती है वो सेंडर एड्रेस है। सेंडर एड्रेस का मतलब सेंड करने वाले का एड्रेस, जो बंदा भी Letter सेंड कर रहा है उसका एड्रेस यहाँ पर आएगा। अब जैसे कि अगर आप Letter सेंड कर रहे हैं तो उसका मतलब सेंडर जो है वो आप हैं, तो यहाँ पर आपका Letter आएगा, ठीक है। अगर हम एग्जाम्पल ले लें Formal Letter Writing की, तो उसकी एग्जाम्पल के तौर पर जो उसका पैटर्न होना चाहिए वो कुछ यूँ होना चाहिए कि दा लिखकर आप डैश, मतलब आप डैश नहीं लिखेंगे, आप डैश के अंदर अपना मतलब जॉब की जो आपकी डेजिग्नेशन है ना, जैसे कि अगर आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं, अगर आप किसी इंस्टीट्यूट के प्रिंसिपल हैं, तो आप उसको यहाँ पर मेंशन करेंगे और उसके नीचे ABC और फिर डैश। ABC के अंदर आप अपने इंस्टीट्यूट का नाम लिखेंगे और डैश के अंदर आप लिखेंगे, या तो अगर वो एंग्लोफाइल है तो एंग्लोफाइल लिख दीजिएगा, अगर वो कोई स्कूल है तो वही जो हम लिखते हैं ना ग्रामर स्कूल एंड के अंदर, वो आप लिख दीजिएगा नाम के साथ। अगर कॉलेज है तो कॉलेज लिख दीजिए, अगर ऑर्गेनाइजेशन है तो ऑर्गेनाइजेशन लिख दीजिए। तब आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आपको पहले अपनी डेजिग्नेशन मेंशन करनी है, उस डेजिग्नेशन के बाद आपको मेंशन करना है उस इंस्टीट्यूट का नाम जहाँ पर आपकी वो डेजिग्नेशन है या आपका कोई टाइटल है उस मतलब एज अ जॉब के तौर पर, क्योंकि फॉर्मल Letter है। तो उसके फिर नीचे आप लिखेंगे ABC road near, ठीक है। अब ABC road के अंदर उस रोड का नाम आएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर आप नियर डैश, नियर डैश का मतलब कोई ऐसी बिल्डिंग आप मेंशन करेंगे निशानी के तौर पर जो बहुत विजिबल होनी चाहिए, मतलब रोड पे कोई बहुत छुपी हुई छोटी सी दुकान मेंशन नहीं करनी है निशानी के लिए, आपको मेंशन करनी है कोई ऐसी ऑफिशियल या कोई ऐसी विजिबल बिल्डिंग जो वाज़ेह तौर पर वहाँ पर नज़र आ रही हो, ठीक है, ताकि हम कह सकें कि हाँ भाई इस रोड पर इस बिल्डिंग के साथ में हमारा इंस्टीट्यूट मौजूद है। आप समझ पा रहे हैं जो मैं कह रहा हूँ? तो ये आप याद रखिएगा। और एंड में आप लिख देंगे कराची। कराची मतलब आपके शहर का नाम आना चाहिए वहाँ पर। अगर आप कराची से हैं तो कराची लिखिएगा, वरना आपका जो भी शहर है आप वो मेंशन करेंगे। एक बात याद रखिएगा, वो ये कि इन चारों को मेंशन करते वक्त आप इनमें बिल्कुल भी गैप नहीं देंगे, ठीक है। इस पैटर्न के अंदर सेंडर एड्रेस के अंदर कोई गैप नहीं होता, ठीक है। एक चीज़ लिखेंगे उसके नीचे फ़ौरन दूसरी चीज़, ठीक है, इस तरह लिखेंगे आप। मैं पूरे Letter की बात नहीं कर रहा या पूरे Letter पैटर्न की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ सेंडर एड्रेस की बात कर रहा हूँ कि सेंडर एड्रेस के अंदर जो जो चीज़ें आप मेंशन करेंगे उनके अंदर गैप नहीं होगा। अब इनफॉर्मल Letter की अगर बात करूँ तो इनफॉर्मल Letter के अंदर सब कुछ वैसा ही है, बस मसला ये है कि जो डेजिग्नेशन या जो इंस्टीट्यूट का नाम आप शुरू में मेंशन कर रहे थे वो आप नहीं करेंगे, क्योंकि Formal Letter के अंदर उसकी ज़रूरत होती है। इनफॉर्मल Letter के अंदर चूंकि आप एक ऐसे बंदे को भेज रहे हैं जिसके साथ आपका रिलेशन इनफॉर्मल है, या तो वो आपका रिलेटिव होगा, कज़न होगा, दोस्त होगा, तो उसमें आपको अपना अपनी जॉब बताने की या अपनी डेजिग्नेशन या पोस्ट या टाइटल वगैरह बताने की ज़रूरत नहीं है। उसमें आप सिंपल वही ABC road और नियर डैश करके जो भी आपका है वो मेंशन करेंगे और कराची एंड में मेंशन कर देंगे जो कि सिटी नेम है, सही है। तो ये आप याद रखिएगा। अब हम चलते हैं डेट की तरफ। डेट के अंदर क्या है देख लेते हैं इसको।
तो सबसे पहले एक बात आप याद रखिएगा कि डेट को लिखने के दो तरीके होते हैं, ठीक है। और जैसे ही आप अपना सेंडर एड्रेस मेंशन कर देंगे तो उस सेंडर एड्रेस को लिखने के बाद आप एक लाइन का स्पेस देंगे, सिर्फ एक लाइन का, ठीक है। मतलब एक लाइन आप छोड़ देंगे और उस एक लाइन छोड़ने के बाद आप दो तरीके से डेट लिख सकते हैं। अब ये आपकी मर्जी है कि आप किस तरीके से लिख रहे हैं, ठीक है। वो दो तरीके क्या हैं, पहले तो आप की देख लीजिए। की का मतलब कि इससे आप समझ जाइए, डी अगर मैं कहीं मेंशन कर रहा हूँ तो उसका मतलब डे है, एम मेंशन कर रहा हूँ तो मंथ है, वाई मेंशन कर रहा हूँ तो ईयर है। तो पहला तरीका आपके पास ये है डी डी एम एम और 4Y, ठीक है। 4Y का मतलब कि उसके अंदर वो ईयर आएगा, 2024 है या जो भी है, ठीक है। आप इस तरह मेंशन करेंगे नॉर्मली। डी डी का मतलब वो डे आएगा, वो दिन, ठीक है, और बीच में एम एम यानी मंथ आएगा, और आखिर में मैंने ईयर की बात की है। एक ये तरीका जो कि सही होता है, दूसरा ये तरीका होता है जिसमें आप पहले मंथ डालते हैं, फिर डे और फिर ईयर, ठीक है, जो कि कुछ इस तरह होगा। तो ये भी ठीक है। अब नीचे जो मैंने मेंशन करी बात वो यही इंग्लिश में कर दी है, ठीक है। बस उसके अंदर मैंने एक्स्ट्रा बात ये करी है कि अगर इसके अलावा कोई भी आप डेट लिखने का फॉर्मेट अप्लाई करेंगे या कोई भी अदला बदली करेंगे तो वो रॉन्ग कंसिडर की जाएगी, ठीक है। सिर्फ ये दो ही तरीके हैं जो अप्रूव्ड तरीके हैं। नंबर थर्ड पे है हमारे पास रिसीवर एड्रेस। रिसीवर एड्रेस का मतलब ये है, ये उस बंदे का एड्रेस यहाँ पर लिखा जाएगा जिसको मतलब Letter आप भेज रहे हैं, जो आपका Letter रिसीव करेगा, ठीक है। तो इसके अंदर क्या बात है, अब एक बात आप याद रखिएगा कि इसको हम सिर्फ Formal Letter Writing के अंदर हम इसको मेंशन करते हैं, इसके अलावा आप इसको कहीं भी मेंशन नहीं करेंगे। तो वही बात, एक लाइन का आप स्पेस देंगे डेट लिखने के बाद, और फिर आप रिसीवर एड्रेस को इसी तरह जिस तरह मैंने सेंडर एड्रेस बताया था वैसे आप मेंशन करेंगे। अब यहाँ पर उस बंदे की डेजिग्नेशन और उस बंदे का इंस्टीट्यूट मेंशन होगा, ठीक है, और जो भी कुछ इन्फॉर्मेशन होगी वो उससे रिलेटेड होगी। अब सब्जेक्ट की बात करते हैं, चूँकि मैंने बताया कि ये सिर्फ फॉर्मल में होता है रिसीवर एड्रेस, तो इसीलिए आप इसको मतलब इनफॉर्मल वे में देख ही नहीं सकते। बस एक ही तरीका है, वो आप समझ लीजिए और उस तरह काम कर लीजिए, कोई इतना फ़र्क नहीं है। जैसे सेंडर एड्रेस लिखते हैं वैसे ही रिसीवर एड्रेस लिखते हैं। तो सब्जेक्ट जो होता है ये भी आप याद रखिएगा, ये सब्जेक्ट सिर्फ Formal Letter Writing में लिखा जाता है। सब्जेक्ट का मतलब होता है कि आपकी Letter लिखने की मेन वजह क्या है, ठीक है। और ये छोटा होना चाहिए, ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए। बहुत मुश्किल से इसके अंदर मतलब 10 वर्ड होने चाहिए, एक लाइन का ही होगा ये, ठीक है, एक लाइन का होगा या फिर 10 वर्ड अगर मैं कहूँ।
तो इसके अंदर आपको कुछ ज़्यादा ख़ास करना है नहीं, सिर्फ अपना मेन पर्पस बताना है कि भाई आपने जो Letter लिखा है वो किस लिए लिखा है। और ये आप फॉर्मल Letter में इसलिए करेंगे क्योंकि देखिए इनफॉर्मल Letter जो होता है वो खैर खैरियत पूछने के लिए या किसी ऐसी मतलब बिल्कुल जो नॉन ऑफिशियल टॉपिक होता है उसके लिए होता है, तो उसमें सब्जेक्ट मेंशन करने की ज़रूरत नहीं होती। अब अगर हम एक फॉर्मल Letter लिख रहे हैं तो उसमें हमें सब्जेक्ट मेंशन करना पड़ता है कि भाई हम इस वजह से ये Letter लिख रहे हैं, मुझे 2 दिन की छुट्टी चाहिए, भाई की शादी है या कुछ भी है, तो इस तरह की चीज़ आप अगर कर रहे हैं तो उसमें आपको सब्जेक्ट मेंशन करना पड़ता है स्पेसिफिकली, ठीक है। और आप इस तरह लिखेंगे, पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे, सेमी कॉलन का निशान लगा के फिर आगे आप अपनी पूरी बात लिखेंगे। उसके लिए मैंने एक बड़ा सा डैश दे दिया है। अब फिफ्थ पर हमारे पास आता है सैल्यूटेशन। आधे लोगों को ये नहीं पता कि सैल्यूटेशन क्या होता है, तो चलिए इसको देखते हैं। It is a customary greeting to the recipient of the letter. It varies depending upon the actual relationship between the sender and receiver. अब देखिए सैल्यूटेशन जो है वो एक कस्टम ग्रीटिंग का मतलब, कस्टम ग्रीटिंग का मतलब ये है यहाँ पर, कस्टमरी ग्रीटिंग का मतलब कि एक ऐसी मतलब सेल्फ क्रिएटेड ग्रीटिंग होती है जो कि रिसिपिएंट ऑफ the letter यानी जो Letter रिसीव करता है ये उसको दी जाती है। ग्रीटिंग होती है एक तरीके की है, ठीक है। यानी अगर आप किसी को ग्रीट कर रहे हैं, किसी को मतलब बोल रहे हैं, एक Letter शुरू करने का एक तरीका होता है ना, आप शुरुआती जो बात बोल रहे हैं वो उसका तरीका क्या है, तो ये तरीका भी डिपेंड करता है कि आपका और रिसीवर का रिलेशन क्या है, मतलब आप लोग फॉर्मल उसमें हैं या आप लोग इनफॉर्मल में हैं, ठीक है। सैल्यूटेशन जो है वो दोनों लेटर्स में होती है। तो अगर जैसे समझें कि अगर पर्सन जो है वो जानने वाला, मतलब हमारा ऐसा कोई बंदा है जिसको हम जानते हैं, ठीक है, अननोन नहीं है वो, तो उसके लिए हम डेयर लिखेंगे और डेयर लिख के आगे हम उसका टाइटल लिखेंगे और टाइटल के बाद हम उसका आगे नाम लिखेंगे। अब ये भी बात है कि टाइटल में क्या आएगा, तो देखिए टाइटल के अंदर आप इस तरह के लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं कि मिस्टर, मिसेस, डॉक्टर, या ये जो ENGR मैंने लिखा है ये इंजीनियर के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो ये उसके टाइटल हैं। आप टाइटल लिख के आगे नाम लिख सकते हैं अगर आप बंदे को जानते हैं, ठीक है। तो अगर पर्सन ऐसा है जो अननोन है, अगर आप उसको नहीं जानते हैं, तो इस केस के अंदर आप डियर सर या डियर मैडम लिखेंगे, डिपेंड्स ऑन the gender, ठीक है। अगर वो फीमेल है तो मैडम, मेल है तो सर। बहुत बच्चों वाली बात, ठीक है, जाहिर है इसके अंदर आप गलती नहीं करेंगे। तो सैल्यूटेशन का मतलब सिर्फ इतना है, जो आप शुरुआती एक लफ्ज़ कहते हैं ना, वो लफ्ज़ ये है जो डियर के साथ आएगा हमेशा, ठीक है। तो नंबर 6 पे अब चलते हैं। नंबर 6 हमारे पास है सैल्यूटेशन। सॉरी 6 से पहले आपको 2-3 चीज़ें मैं बताना भूल गया। वो ये कि सैल्यूटेशन जो है फॉर्मल Letter Writing की वो क्या है, ये भी मुझे आपको बतानी थी। तो देखिए प्रिंसिपल या हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन अगर कोई बंदा है तो उसके लिए आप रिस्पेक्टेड सर या मैडम इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। सर और मैडम के बीच में एक स्लैश है।
दिख नहीं रहा होगा स्लाइड में, इशू है थोड़ा सा, और मैं भी भूल गया कि इसको ऐड करना था। खैर, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के लिए अगर आप सैल्यूटेशन देखना चाह रहे हैं तो उसमें भी आप सर मैडम लगाएंगे, ठीक है। रिस्पेक्टेड यहाँ पर मेंशन नहीं है। प्रेजेंट और प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर, ठीक है, इसका मतलब होता है कोई कहीं का एचआर है या उसकी थोड़ी हाई पोस्ट है तो उसके लिए भी आप सर मैडम लगाएंगे। बिजनेसमैन मैनेजर है तो उसके लिए भी सर मैडम। इसी तरह एडिटर जो होंगे न्यूज़पेपर वगैरह के, पोस्ट मास्टर वगैरह या पुलिस ऑफिसर, तो उनके लिए भी आप सर और मैडम का सैल्यूटेशन इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। ये सिर्फ फॉर्मल लोग हैं, सारे Formal Letter Writing के लोग हैं ये, मतलब इनका ताल्लुक सिर्फ Formal Letter Writing से है। इसी तरह अगर Informal Letter Writing की बात करूँ तो उसके अंदर आप देखिए, अगर कोई ऐसा शख्स है जो आपके मतलब आपके साथ उसका रिलेशन थोड़ा यंगर वाला है, मतलब छोटा है वो आपसे, ठीक है, एक यंगर रिलेशन के लिए, तो उसके अंदर आपको my dear या सिर्फ डियर लिखेंगे आप तो काम चल जाएगा। अगर कोई ऐसा बंदा जो थोड़ा बुजुर्ग है, आपसे थोड़ा उम्र में ज़्यादा है, बड़ा है, तो आप उसके लिए रिस्पेक्टेड लिख के आगे उसका नाम मतलब मेंशन कर देंगे रिलेशन का, ठीक है। और सबसे नीचे जो बात मैं कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ फ्रेंड या रिलेटिव की, उसमें आप हमारे डियर या डियर इस्तेमाल करें, दोनों चल जाएंगे, ठीक है, दोनों में से आपकी मर्जी है, आप जो भी लिख लें। तो ये तो था हमारा सैल्यूटेशन। अब सिक्स्थ पे आता है कंटेंट। इसको बहुत सारे लोग बॉडी भी कहते हैं। देखिए इनफॉर्मल Letter जो होता है उसका कंटेंट बहुत लंबा होता है और फॉर्मल लेटर्स जो होते हैं उसके अंदर हम थोड़ी सी टू the point या मेन जो हमारी बात होती है हम वो करते हैं, ठीक। सेंटेंसेस हमारे डिटेल्ड होते हैं फॉर्मल के अंदर। डिटेल सेंटेंस का मतलब ये कि आप जो बात कर रहे हैं वो थोड़ी सी डिटेल्ड वे में करेंगे, ठीक है, लेकिन लंबी नहीं करेंगे। डिटेल्ड वे में मतलब जो आप बात बता रहे हैं वो थोड़ी सी एक्सप्लेन करेंगे आप। और इनफॉर्मल के अंदर आप बात को तो एक्सप्लेन नहीं करेंगे, लेकिन आप लंबी बहुत करेंगे। लंबी से मुराद के बस बात चलती रहेगी तकरीबन, ठीक है, पैराग्राफ्स लंबे होते रहेंगे और मेन जो कंटेंट है वो थोड़ा कम दिखेगा उसमें, क्योंकि जाहिर है Informal Letter के अंदर कोई मेन कंटेंट नहीं होता, कोई मेन वजह नहीं होती, जबकि Formal Letter के अंदर हमारी एक स्पेसिफिक वजह होती है कि भाई इस वजह से हमने आपको ये Letter लिखा है। आप मेरी बात समझ रहे होंगे, ठीक है। तो इस कंटेंट को बहुत अच्छा बनाएगा। एग्जामिनर की मेन कंसंट्रेशन आपके कंटेंट पे होती है, पैटर्न तो वो सिर्फ चेक करता है कि सही है या नहीं है, ठीक है, कंटेंट जो है वो आपको नंबर देगा। देखिए अब मैं बात करता हूँ कंक्लूजन की। कंक्लूजन का मतलब यह है कि जो आप Letter में लिखते हैं ना, जैसे कि Formal Letter हुआ अगर, तो Formal Letter के अंदर हमारा होगा वो कुछ इस तरह होगा कि हम लिख देंगे थैंकिंग you या विद बेस्ट रिगार्ड, ठीक है। ये एक मतलब एंड में जो हम वर्ड ऐड करते हैं ना, जैसे शुरुआती हमारा लफ्ज़ था डियर सर डियर मैडम, तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे थैंकिंग you या विद बेस्ट रिगार्ड अगर कि वो एक फॉर्मल या ऑफिशियल Letter है। लेकिन अगर वो एक पेरेंट के लिए लिखा जाने वाला Letter है या किसी ओल्डर रिलेटिव, ओल्डर रिलेटिव का मतलब कोई बुजुर्ग रिलेटिव है हमारा, अगर हम उसको लिख रहे हैं Letter और हमें एंड का एक वर्ड ऐड करना है तो हम लिखेंगे विथ लव एंड रिस्पेक्ट।
और इसी तरह आखिर में अगर किसी दोस्त को आप लिख रहे हैं या किसी ऐसे रिलेटिव को लिख रहे हैं जो आपसे छोटा है, तो उस सिचुएशन के अंदर जो आप वर्ड ऐड करेंगे वो विथ लव या बेस्ट विशेज़ भी हो सकता है, या सिर्फ आप लिख दीजिए विद बेस्ट विशेज़ या विद बेस्ट रिगार्ड, ठीक है। तो उसके अंदर ये तीनों में से कोई सा भी चल जाएगा, तीनों चारों में से, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका कंक्लूजन। अब आखिर में बात करूंगा 8 वाले की, तो उसके अंदर है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर। कुछ लोगों को ये भी नहीं पता होता। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, it is a way of ending the letter as the conclusion is done but there are certain conditions to be noted. The starting letter will be a capital letter, all other letters will be in small case, it ends with a comma. अब इसमें क्या बात हुई, इसमें ये बात हुई कि देखिए कंक्लूजन मेंशन करने के बाद आपको एक कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर भी मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। और उस कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर को मेंशन करने के लिए कुछ स्पेसिफिक कंडीशन है वो हमें देखनी पड़ेंगी। पहली कंडीशन ये कि सबसे शुरुआती Letter जो होगा आपका स्टार्टिंग Letter, वो कैपिटल Letter होगा। दूसरी बात ये कि जितने अदर मतलब जितने भी दूसरे हमारे पास लेटर्स होंगे वो सारे स्मॉल केस के अंदर होंगे, वो छोटे होंगे, कैपिटल नहीं होंगे, ठीक है। और तीसरी और आखिरी बात ये कि जो आप कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर लिखोगे उसको आप एक कॉमा दिखाकर एंड करोगे। असल में कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर होगा क्या, जैसे कि हम लिख देते हैं फॉर्मल कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर के लिए कि ब्रिटिश के अंदर, ब्रिटिश के मुताबिक हम स्टार्टिंग जो है वो हम यूज़ कर रहे थे डियर सर या मैडम से, तो हम उसको एंड हमेशा करते हैं योर्स फेथफुली से। आपने बहुत सारे लेटर्स के अंदर देखा होगा कि हम योर्स फेथफुली लिख कर एंड कर लेते हैं, ठीक है। और अगर आपकी स्टार्टिंग सिर्फ सर या मैडम से हो रही है तो उसको आप एंड कर देते हैं योर्स सिंसियरली से, ठीक है। तो ये आप अपने जहन में रखिएगा। इसी तरह अगर प्रिंसिपल या हेड मास्टर हैं तो उसके लिए योर्स ओबीडिएंटली आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई स्ट्रेंजर है तो उसके लिए आप योर्स फेथफुली लगा सकते हैं। इसी तरह अगर एडिटर है और कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल है या फिर अगर कोई ऐसा बंदा है जो प्राइवेट इदारे से ताल्लुक़ रखता है तो उसके लिए आप योर्स ट्रूली या योर्स फेथफुली का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। अब इनफॉर्मल कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर की बात करूं तो देखिए उसका बहुत सिंपल गेम है। उसके अंदर यही है कि अगर आप किसी भी रिलेशन से स्टार्ट कर रहे हैं, रिलेशन पे वैसे डिपेंड करता है कि रिलेशन किस तरीके का है, लेकिन उसके अंदर नॉर्मली हम योर्स ट्रूली या योर्स लविंगली का इस्तेमाल करते हैं। अब बात ही आ जाती है कि किस रिलेशन में कौन सा इस्तेमाल करना है। तो अब आगे देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स की तो उसके अंदर आप योर्स सिंसियरली या ट्रूली का इस्तेमाल करेंगे। अगर मैं बात करूं रिलेटिव्स की तो उसके लिए आप योर्स अफेक्शनेटली या लविंगली का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं। अब मैं आता हूँ नाइन्थ के ऊपर, तो नाइन्थ के अंदर है हमारे पास सिग्नेचर। तो इसका बहुत सिंपल गेम है। फॉर्मल Letter होगा तो उसके अंदर सिग्नेचर आप डेजिग्नेशन के साथ मेंशन करेंगे। अगर Informal Letter होगा तो उसके अंदर आप अपना सिग्नेचर और कोई डेजिग्नेशन मौजूद उसके अंदर नहीं होगी, ठीक है। कोई डेजिग्नेशन आप मेंशन नहीं करेंगे Informal Letter के अंदर, ये बात याद रखना।
अब देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है always use documental signature in letter and application writing, और मुझे गैप देना था नॉट और उसके बीच में, मैं एक मिनट दे देता हूँ, पता नहीं स्लाइड में गड़बड़ हो जाती है कभी कभी। तो खैर अब देखिए मैंने क्या मेंशन किया, application writing not the ones you use and change on regular places as a frankly used sign. अब देखिए जो आप साइन करेंगे ना, ऐसे ही नहीं कि इधर आपने कुछ भी साइन कर दिया और कुछ भी दे दिया। अब नॉर्मली जो इस तरह के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसके अंदर आप अपना डॉक्यूमेंटल सिग्नेचर करते हैं, यानी ऐसा सिग्नेचर जो आपका मेन डॉक्यूमेंट पर साइन होने वाला सिग्नेचर होता है, ठीक है। आप उसको चेंज नहीं कर सकते, उल्टा सीधा घुमा रहे हैं और कहीं भी आपने कुछ भी डाल दिया, ऐसा आप नहीं कर सकते, ठीक है। All the best for your exams. ये हमारा टोटल ओवरऑल फॉर्मेट था। मैंने आपको पहले सारे Letter समझाए, फिर मैंने आपको उसके फॉर्मेट के हवाले से सारी डिटेल बताई। अब आखिर में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूँ जो आपके Letter Writing से ताल्लुक़ रखते हैं। आप उनका ख्याल रखेंगे तो इंशाअल्लाह आपका Letter जो है वो अच्छा होगा और फिर आपको सही और अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। जी, तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स के अंदर सबसे पहला पॉइंट ये कि आप अपना Letter जो लिखेंगे वो हमेशा अकॉर्डिंग टू the context होना चाहिए, ठीक है। उसके अंदर अगर आप अपने अल्फाजों को रिपीट करते हैं, अपने सेंटेंसेस को रिपीट करते हैं, तो वो फिर रीडर के लिए इरिटेशन का बायस बन जाएंगे और उसके लिए आपके मतलब Letter के ऊपर एक नेगेटिव मार्क पॉइंट कर दिया जाएगा जो आपके नंबर को डिडक्ट कर सकता है, ठीक है। तो एक बात जो आपको याद रखनी है वो ये कि आपको अपने अल्फाजों को रिपीट नहीं करना है, अकॉर्डिंग टू the context बात करनी है। दूसरा पॉइंट ये कि पंक्चुएशन जो है वो आपकी दोस्त है, ठीक है। पंक्चुएशन क्या होती है भाई? पंक्चुएशन मतलब जो आप ये पंक्चुएशन मार्क्स लगाते हैं या फिर आप कॉमा लगाते हैं या किसी भी तरीके के आप पंक्चुएशन मार्क्स का सही जगह पे अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो जो एग्जामिनर है वो सही समझता है उसको। लेकिन अगर आप गलतियां करेंगे तो या स्किप कर देंगे उसको तो ये आपके लिए मुसीबत का बायस बन सकती है ये चीज़, ठीक है। तो पंक्चुएशन के साथ हमेशा दोस्ती रखनी है, यानी पंक्चुएशन को अच्छी तरह से इस्तेमाल करना है, किसके अंदर, Letter के अंदर। तीसरी बात ये कि देखिए आपकी टोन जो है वो पोलाइट होनी चाहिए। अगर आप कोई शिकायत भी कर रहे हैं तो आप गालियाँ नहीं देंगे वहाँ पे, आप फालतू बातें नहीं करेंगे कि भाई यहाँ तो पानी ही नहीं आता, भाई ये तो सड़क पूरी इन्होंने खोदी हुई है, क्या होगा, क्या करना है। मतलब अगर आप कंप्लेन भी कर रहे हैं, अपनी प्रॉब्लम बता रहे हैं, तो आपको एक इस अंदाज या इस टोन में बताना है जो कि थोड़ी पोलाइट या हम्बल है, ठीक है। ये हमारा तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये आपको बहुत ख्याल रखना है क्योंकि इसको नेगेटिव समझा जाता है सबसे ज़्यादा Letter के अंदर, ठीक है।
जज्बात में नहीं जाना है बिल्कुल भी, ठीक है, कि शिकायत कर रहे हैं तो बस चलो भाई ऐसी की तैसी बोलना शुरू कर दिया कुछ भी, तो ये आपको नहीं करना है। चौथा और आखिरी ये कि आपको अपना स्टैंडर्ड शो करना है अच्छी क्लीन हैंड राइटिंग से, ठीक है, क्योंकि ये Creative Writing है, ठीक है। मैं सही बताऊं, मैंने आज तक Letter भी लिखे हैं, मैंने ऐसे भी खुद लिखे, तो जो भी मैं लिखता था मेरे मार्क्स सारे कट जाते थे राइटिंग की वजह से, ठीक है, आधे ज़्यादा। मुझे सर और टीचर्स ने भी मेरे पर्सनल में मुझे यही बोला कि भाई तुम अपनी राइटिंग इम्प्रूव कर लो। तो आपको मैं यही बोलूँगा कि Creative Writing के अंदर आप इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक सैम्पल दिखा देता हूँ, लेकिन मसला ये है कि आप इसको मेरे पैटर्न के मुताबिक मत समझिएगा। मेरा जो पैटर्न था वो मैंने बता दिया, वो एक जनरल पैटर्न था। अब जो मैं आपको सैम्पल दिखा रहा हूँ असल में वो ताल्लुक़ रखता है एक 7 ग्रेड से, ठीक है। ऑक्सफोर्ड की 7 ग्रेडर बुक है। 7 ग्रेडर से मुराद के 7वीं क्लास में पढ़ाई जाने वाली जो बुक होती है ऑक्सफोर्ड की, ये उसमें मौजूद एक Letter है जो एडिटर को लिखा गया है। तो इसको आप देखिएगा। इस Letter के अंदर जो भी कुछ बात है वो सारी डिफॉरेस्टेशन से रिलेटेड है, यानी दरख्त के काटने पर ऑब्जेक्शन लिया जा रहा है। तो आप इसको इंग्लिश में पढ़ना चाहें पढ़ लीजिएगा, मैं सिर्फ सैम्पल दिखा रहा हूँ कि किस तरह लिखा जाता है। देखिए ये एड्रेस मौजूद है, चीज़ें मौजूद हैं। अब ये जो फैसलाबाद के आगे नंबर लिखा हुआ है इसको देख के घबराइएगा नहीं, असल में ये होता है हमारा पोस्टल कोड, ठीक है, या पोस्टल एड्रेस कोड जो होता है ये वो होता है। तो ये अगर आपके पैटर्न में है तो आप इसको लिख लीजिएगा, अगर नहीं है तो मत लिखिएगा। तो ये होगा। और उसी के बाद देखिए सब्जेक्ट के अंदर या तो आप डिफॉरेस्टेशन लिख दीजिए या फिर आप डिस्ट्रक्शन ऑफ ट्रीज़ लिख लीजिए, ये आपके ऊपर है। बट मैंने आपको बताया था ना कि इसको जितना छोटा लिखेंगे उतना बेहतर है, तो कोशिश करिएगा कि इसमें ज़्यादा लंबी आप ना करें। तो ये तो हमारा स्टार्टिंग का मेन पॉइंट हो गया। अब क्योंकि जगह नहीं थी इसलिए मैंने अगली स्लाइड पे लिखा है। आप कोशिश करिएगा आपका Letter जो है वो एक पेज में ही आ जाए, एक पेज में ना भी आए तो बस सीक्वेंस जो है वो सही पेज पे आए, और बीच में से आप भले चाहें कंटेंट जो है वो 2 पेज के अंदर स्प्लिट कर दें। तो सबसे पहली चीज़ देखिए, अब Letter स्टार्ट हो रहा है तो इसको खैर यहाँ पर मेंशन करना चाहिए था डेयर सर, लेकिन इसने डेयर सर मैडम वगैरह कुछ नहीं मेंशन किया, इसने सिर्फ डायरेक्ट सर मेंशन कर दिया। तो खैर ये इसका पैटर्न है, ठीक है, 7th class के अंदर ये पैटर्न बताया गया है। तो फिर उसके नीचे देखिए सारा जो मामला है कंटेंट का वो लिखा गया है, और फर्स्ट पैराग्राफ मौजूद, फिर सेकंड पैराग्राफ मौजूद, और एंड में देखिए आप कंक्लूजन है, और कंक्लूजन के फ़ौरन बाद कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर है जो कि योर्स फेथफुली है, और एंड में एहसन गजनफर जो कि बंदे का नाम है, ठीक है। तो इस तरह आप देखिए सैंपल लिखा जाता है Letter का 7th grade के अंदर। अब मैटर करता है कि आप कौन से मतलब लेवल पर हैं और आपका किस तरह का पैटर्न है, आप उसी को फॉलो कीजिएगा, ठीक है। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल मैंने दिखाई है, ठीक है।
तो जो पैटर्न है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, कम्प्लीटली। तो उसको अपने लिहाज से देखिएगा, कोई इशू हो तो मुझसे इंस्टाग्राम पर पूछ लीजिएगा। See you next time, and next time maybe next week. Stay humble and ace competitive English with Rohaan.